जिला अधिकारी विज़े किरन आनंद ने पिपरॉली बलाग के ग्राम पंचायत सीर में चौपाल लगाया जिसके संबंध में सीर्यो इंडरजीत सिंग ने बताया कि जिला अधिकारी के द्वारा सीर prize में चौपाल लगाया गया है जिसमें अधिकतर मामले राजश्व रासन वित्रण से संबंधी ताए जिसको नोट करके IGRS पर अपलोड करके निस्तारण के लिए अधिकारियों को निर्देशित किया गया जिसको एक हफते के अंदर निस्तारण किया जाएगा इसके अलावा शासन के द्वारा चल रही कल्यार काड़ी योजना के बारे में गाउं के लोगों को बताया गया जिससे की ज्यादा से ज्यादा लाब गाउं वालों को मिल सके इस उसर पर SDM सहजनवा सुरेश कुमार राय सहित अन्यधिकारी मौचूद रहे इस संबंद में गुरपुन न्यूस से बात करते हुए सीडियो इंद्रजीत सिंग ने कहा जिसमें जनपज स्तेर से स्विक्रित 42 हो चुके हैं वित्ति स्विक्रिती तीन करोड और सट लाग चंवन अजाद 243 रुपर की है पचीस कारियों का टेक एलवन टेंडर जारी हो चुका है निवदा कारियों की धंडासी एक करोड 92,342 रुपर है दो कारे प्रारम हो चुकी है तीन कारे दो कारे सर दो कितने कारे हैं तोटल निवदा में सर सर 42,42 सर यह सर हो चुका है इन पर मटे सर वह भी हो जाएंगे सर यह ख़पते स्टार्ट हो इसके अंसर गएगा और कुसी होजना है इसका मैं पशुदम धीमा इसके अंसर आप किसी भी पशुद के जिए जो भूत दे रहे हो जाए जो घरभती हो इसके लिए बीमा किरा सकते ही कि इसके अगर कोई क्याजओती हो जाती है या बिश्ती हो जाती है तो आपको उसने इसके उसके लिए उसके पचाइब करेंगे हाथ बाईब सुझी बहुत बढ़ा तो जो यह भी गळियान नालिया बन रही एं उसमें चोटे-चोटे विवादों में नहीं हुट जाना है कारे की गुणवत्ता देखनी है अभी जैसे पुक्रे का सुंदरी करन हो रहा है वहां शान से सुबा वॉकिंग करिए टैलिएगा शाम को आप परिवार के साथ परिवार के साथ गुमने के लिए रहेगा इतना सु क्रिपी सर दुबारा हुए पाले 25 कारियों के विपार में आठ कारियों कि अचीज में गुलब गुलब हां और क्या लिया है सद्धों पोकरे हैं स्कूल की बॉंड़ी है एक पारात घर है प्रात्मिक विंद्याले का मरमत है सर मरमत यस सर असल जो है सियर गाउंट में डीम और इसके साथ साथ जो ये पंचायत के लेटर हैं विकास में से लेटर हैं इनको सब को सूचित बद करके आईजी अरस के सिस्टम में लाके सब का निस्तारन किया जाएगा और जो जितने भी जिला सरी इदिकारी हैं सब लोग पहुँचे थे उन्होंने अपनी योजनाओं के बारे में चपाल में डिटेल में बताया है सरकार की सारी जोजनाएं जो चल रही हैं और डैरेक लोगों से समबात किया है और जहां जहां समस्या है उसको हल किया गया वहीं पर लेकिन जो समस्या बची है उसको अगले एक हपते में कराके एक अनुपालन आख्या के कर दो कर दो